नमस्कार, आज हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और वो है फंगल इन्फेक्शंस के बारे में। तो फंगल इन्फेक्शंस को जो कि हम कॉमन लैंग्वेज में ये भी यूज़ करते हैं टर्म की दाद, खाज, खुजली, दिनाय या रिंग वॉर्म टाइप का लीजन्स। तो ये सब जो है फंगल इन्फेक्शंस के अंदर आते हैं और ये अलग अलग वेराइटीज होती है, क्लासेज ऑफ फंगस होते हैं, उससे ये अलग अलग टाइप की स्किन पैचेज देखने को मिलता है या स्किन पे लीजन देखने को मिलता है। बहुत कॉमन जो होता है उसमें कि आप रिंग लीजन होता है, इसीलिए रिंग वॉर्म बोलते हैं। हालांकि वॉर्म से कोई लेना देना है नहीं, बट रिंग से मतलब है, क्योंकि ये रिंग जैसा होता है, आउटर बॉर्डर होता है और बीच में जो है प्लेन होता है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं कि हम रिंग वॉर्म बोलते हैं और ये रिंग टाइप का लीजन है। बहुत बार आप देखेंगे कि सामने जो है मतलब छाती पे या जो है पीछे जो है कंधे के पास यहाँ आप जो है सादा सादा स्पॉट टाइप का देखेंगे, तो ये भी एक तरह का फंगल इन्फेक्शन ही है। और बहुत बार देखेंगे कि आप नेल्स में, मतलब हाथों के नेल्स में या पैरों के जो नाखून है इसमें भी जो है नेल्स जो है काफ़ी थिक हो जाते हैं, काफ़ी ब्रिटल हो जाते हैं, येलो हो जाते हैं, जल्दी टूटने लगते हैं, तो ये भी जो है एक तरह का फंगल इन्फेक्शन ही है। और बालों में जैसे डैंड्रफ हो गया और जो हेयर जो है फंगल इन्फेक्शन, तो ये भी होता है। तो अलग अलग तरह का जो स्पेक्ट्रम्स जो है आपको मिलता है देखने को। तो अब हम इसमें वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर इसका ट्रीटमेंट क्या है और सबसे पहली चीज़ की प्रिवेंशन क्या है। लेकिन इस सबसे पहले हम ये चीज़ जानेंगे कि कहाँ कहाँ हम गलतियाँ करते हैं जिनके चलते जो है बार बार ये फंगल इन्फेक्शंस हमें हो रहा है, और अगर एक बार हो भी जाता है तो फिर ठीक हो जाता है, फिर से दोबारा जो है काफ़ी बड़े जो है और ज़्यादा जो है एक्सटेंसिव फॉर्म में होना शुरू हो जाता है या ठीक ही नहीं हो रहा है। तो गलतियाँ हम कहाँ कहाँ करते हैं। तो, तो पहली गलती जो हम करते हैं कि केमिस्ट शॉप से जाते हैं और लेके आते हैं कोई भी मलहम, लेकिन ये हमें पता नहीं है कि उस मलहम में स्टेरॉयड है, और स्टेरॉयड रहता ही है, ज़्यादातर मलहम में स्टेरॉयड रहेगा, जैसे कि क्वाड्रीडर्म है, पैनडर्म है, सीलोडर्म है, बहुत सारा है, क्लोबेन जी है, लोबेट जी एम है, तो सब में स्टेरॉइड्स रहता है। ये चार पांच नाम मैं दे दिया हूँ इस जो स्टेरॉइड्स रहते हैं, ये आप ज़रूर पढ़ा करें। मतलब अगर आप कोई भी मलहम यूज़ कर रहे हैं तो ये पढ़ा करें कि ये है या नहीं, अगर ये है तो इसका यूज़ नहीं करें। तो ये स्टेरॉइड क्या करता है कि ये लगाने से खुजली कम हो जाएगी, वहाँ पे स्वेलिंग कम हो जाएगा, वो चकत्ता जो है लगेगा कि बैठ गया है अब नहीं है, खुजली कम, इचिंग कम हो गया। लेकिन ये लॉन्ग टर्म में क्या करता है कि इम्यूनिटी लोकल जो है कमज़ोर कर देता है और उसके चलते दोबारा चांसेस जो है छः सात दिनों के बाद देखिएगा कि फिर से इन्फेक्शन हुआ और इस बार और ज़्यादा हो रहा है। उसके बाद कुछ लाइनिंग लाइनिंग रेशा रेशा जैसा मिलना शुरू हो जाएगा स्किन पे, ये सब इसके साइड इफेक्ट है। स्किन बहुत पतला कर देगा वहाँ का, वो छिल सकता है, अल्सर हो सकता है, तो ये सब इसके साइड इफेक्ट्स हैं। तो बेटर है कि कोई भी जो क्रीम, खासकर उसमें अगर स्टेरॉइड्स कंपोजिशन है, क्योंकि तीन तीन कॉम्बिनेशंस में आते हैं ये, एक स्टेरॉइड्स रहता है, एक एंटी फंगल रहता है और एक एंटीबैक्टीरियल रहता है, तो ये तीनों कॉम्बिनेशन वाली चीज़ को हटाएं। इसमें हमको चाहिए प्योर एंटी फंगल क्रीम चाहिए, या एंटीबैक्टीरियल अगर है तो चलेगा, बट हमको उसमें स्टेरॉइड नहीं चाहिए। तो बेटर है कि always use pure anti fungal cream in place of the ये कॉम्बिनेशन क्रीम्स जो कि स्टेरॉइड्स है।
इसका भी स्पेशल यूज़ है कि अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो रही है आपको, सपोज मान लीजिए कि बहुत खुजली रात को हो रही है, स्वेलिंग बहुत ज़्यादा है, वो जगह जो है काफ़ी सूजा हुआ है, तब आपको सात दिनों के लिए आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, बशर्ते कि एक जो क्रीम है आप जो प्योर एंटी फंगल आप यूज़ कर रहे हैं, मतलब एक जो है कॉम्बिनेशन दिया जा सकता है और दूसरा जो है प्योर एंटी फंगल आप यूज़ कर रहे हैं वो कंटिन्यू चलता रहेगा और ये सात दिनों के बाद इसको बंद कर दिया जाएगा। तो कुछ शर्त है, कुछ कंडीशंस है जिसमें ये क्रीम दिया जा सकता है, बट जहां तक हो बेटर है कि अगर बहुत एलर्जी अगर हो रही है, बहुत खुजली हो रही है, तो एंटी एलर्जिक टैबलेट्स भी आप खा सकते हैं, जैसे कि सेट्रिजिन, लिवोसेट्रिजिन, एलेग्रा, ये सब खा के भी कम कर सकते हैं, या अपने डॉक्टर के परामर्श के मुताबिक ये सात दिनों तक यूज कर सकते हैं, उसके बाद आप बंद कर देंगे। दूसरी गलती है कि जो भी डॉक्टर्स आपको देते हैं कि इतने दिनों तक खाइए, चौदह दिन तक या अट्ठाईस दिन तक दवा, तो आप वो कंप्लीट जो है उतने दिन नहीं खाते हैं। आपको तुरंत लगता है कि मतलब कम होने लगा और जो है दवा बहुत अच्छा असर कर रही है, दो चार दिनों में आप लगा के फिर क्रीम आप बंद कर देते हैं, लेकिन आपको पता नहीं है कि आपकी नज़रों से तो दिख नहीं रहा है, वो जगह जो है पूरा प्लेन हो गया है, नॉर्मल जैसा हो गया है, बट अभी भी उसमें फंगस मौजूद है और फिर वो जो है बाद में कुछ दिनों बाद फिर से वो इन्फेक्शंस करेगा। तो ट्रीटमेंट बीच में कभी भी स्टॉप ना करें। तो पहला है कि स्टेरॉयड वाली क्रीम कभी ना यूज करें, दूसरा है ट्रीटमेंट बीच में स्टॉप नहीं करें। तीसरी बात आती है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि क्रीम लगाने का जो है तरीका। बहुत लोगों को मैंने देखा है कि जो क्रीम जो है, मान लीजिए एक रिंग टाइप का लीजन है, गोल जो रिंग लीजन है, तो अंदर से बाहर की ओर वो लगाना शुरू करते हैं। ये जो है तरीका गलत है। अंदर में ज़्यादा कंसंट्रेशन होता है फंगस का, और अंदर से अगर बाहर की ओर अगर हम ले जा रहे हैं तो अंदर से सारा इन्फेक्शन हम और धीरे-धीरे फैलाते जा रहे हैं। तो आपको लगाना कैसे है, तो जब भी लगाना है तो जो भी रिंग टाइप का लीजन है, जो पैच है आपके या जो चकत्ता है, वहां पे आपको कम से कम अढ़ाई सेंटीमीटर या एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन आप पकड़िए सरकमफरेंस, और बाहर से शुरू करते हुए जो है अंदर की ओर लगाना है। और एक्स्ट्रा मार्जिन क्यों लिए, ताकि ये भी मार्जिन जो है हम पूरी तरह से तब सेफ्टी मार्जिन है कि अगर मान लीजिए ये रिंग बॉर्डर के बाहर भी अगर फंगस होगा तो ये क्लियर हो जाएगा, इसीलिए अढ़ाई सेंटीमीटर एक इंच जो है एक्स्ट्रा मार्जिन लिए और बाहर से आते हुए अंदर की ओर आ गए। तो ये है प्रॉपर लगाने का तरीका। तो ये तीन चीज जो है बहुत ज्यादा कॉमन देखा गया है कि लोग मिस्टेक्स करते हैं। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप खुद अपना इलाज करा लेते हैं, और चूंकि ये छुआछूत से होता है, दूसरे का टॉवेल यूज करने से, बेडशीट शेयर करने से, या सेविंग किट या कोई भी चीज शेयर करने से, या कंघी शेयर करने से, तो आप अपना इलाज करा लेते हैं, अपनी फैमिली मेंबर्स का नहीं कराते हैं, तो फिर आपको उनसे होगा। तो ये एक और चीज बना कि आपको है पूरा ट्रीटमेंट जो है पूरे अगर सबको है या सबको आइडेंटिफाई करवा ले डॉक्टर से और सबको एक बार जो है मतलब डॉक्टर से दिखा दें या परामर्श ले लें, तो बेटर है कि सबका ट्रीटमेंट एक साथ हो, तो ये ज़्यादा अच्छा है कि किसी को भी नहीं रहेगा तो किसी से किसी को नहीं होगा। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट बचा।
और एक चीज है कि बहुत बार देखा गया है कि आपके नाखून में, नाखून में भी जो है फंगल इन्फेक्शंस बहुत कॉमन है। हाथों की मतलब इसमें या तो हाथों के या तो पैरों के नाखून में जो है फंगल इन्फेक्शंस है, या hair में आपका फंगल इन्फेक्शंस है, और साथ में जो है चकत्ता भी है, या आपको स्किन का लीजन भी है, रिंग लीजन भी है, या हाइपोपिगमेंटेड स्पॉट्स भी है। तो आप क्या करेंगे कि सिर्फ क्रीम जो है यहाँ लगा लेंगे और जहां जहां है वहां लगा लेंगे, इससे आपका कभी भी ठीक नहीं होगा। क्योंकि अगर नाखून में है फंगल इन्फेक्शंस या hair में है तो सबका पूरा ट्रीटमेंट करना होगा, और उन सब का ट्रीटमेंट मैं आगे बताऊंगा कैसे कैसे करना है, हेयर्स के लिए क्या है और नाखून के लिए क्या है ट्रीटमेंट। तो जब तक पूरा क्लियर नहीं होगा बॉडी से तब तक ये चीज़ आपको बार बार परेशान करता रहेगा, बार बार आपको होते रहेगा। आप फिर कहेंगे मलहम लगाया, दवा खाया, पंद्रह दिन खाया, चौदह दिन खाया, फिर भी ठीक नहीं हो रहा। क्योंकि एक चीज़ आप खुद ध्यान दीजिए कि अगर आप अंडरगारमेंट्स अगर आप पहनते हैं और पैर से, पैर की नाखूनों से टच करते हुए आता है तो फिर आपके ग्रोइन रीजन में वो इन्फेक्शन कर सकता है। आप कभी भी जो है अगर टी शर्ट्स पहन रहे हैं या शर्ट्स पहन रहे हैं तो ये जो आपके जो बाल है hair से जो है आते हुए चारों तरफ जो है बॉडी तक फैलेगा। तो ये सब एक कॉमन जरिया है फैलने का। तो इन सब चीज़ों पर हमको ज़्यादा फोकस करना होगा। अब हम बात करते हैं कि इसका प्रिवेंशन पे। तो प्रिवेंटिव स्टेप्स तो मैंने पहले ही बताया है। एक स्टेप वाइज अगर हम समराइज करें कि अगर किसी आदमी को हुआ है छोटा मोटा जो है स्किन का जो है लीजन्स या तो जांघों के पास हुआ है या नहीं हुआ है, या बहुत जो है हॉट ह्यूमिड क्लाइमेट में रहता है, तो उसे क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो देखिए, सबसे पहली चीज कि ये जो फंगस है इसको बहुत ज्यादा प्यार है नमी से। तो जिस जिस एरिया में नमी होगा, तो नमी कहाँ होता है, जहां एक स्किन दूसरे स्किन से टच करता है, तो बगल में हो गया, उसके बाद जांघों के पास हो गया, अंडर द ब्रेस्ट होता है, ब्रेस्ट के नीचे होता है। तो और उसके बाद जो है काफी मोटे जो लोग हैं उनमें जो है एब्डोमिनल फैट जो होता है, फैट एक जो बन जाता है फोल्ड, फिर वो स्किन को टच करता है। तो जहां जहां स्किन का स्किन से टच हो रहा है ना, वहां पे जो है ये चीजें ज्यादा होगी, वहां नमी ज्यादा होती है। तो हमको ये ख्याल रखना है कि इसको हमेशा वाइप आउट करते रहना है, पोंछते रहना है, क्योंकि ये मॉइस्ट अगर क्लाइमेट में आप रहते हैं, जैसे कि कोलकाता है, चेन्नई है, मुंबई है, तो ये सब में ये चीज़ें बहुत कॉमन हो चुकी हैं। तो ये टोटली हाइजीन से ही जाएगा, आपको हाइजीन बहुत अच्छा रखना होगा। और कुछ कुछ चीज़ें हैं, पूरा स्टेप है, पूरा लिस्ट है, मैं दिया हूँ क्या क्या करना है, ये आप देख लें इसे। अब हम बात करेंगे ट्रीटमेंट्स के बारे में कि इसमें जो है ट्रीटमेंट क्या करते हैं। तो ट्रीटमेंट देखिए सिंपल सा है, दो क्लासेज ऑफ ड्रग्स जो है मेनली हम देते हैं। पहला है एजोल ग्रुप ऑफ ड्रग्स और दूसरा है एलाइलामीन ग्रुप ऑफ ड्रग्स। एजोल्स में जो है, अगर आपको स्किन का लीजन जो है, अगर इन्फेक्शन बहुत कम है, पहला बार हुआ है या दूसरा बार हुआ है और थोड़ा बहुत है, पैरों के पास है, पेट पे है, साइड में है, पीठ पे है, बगल में है, कहीं भी है, तो उस समय जो है हम क्या करते हैं कि दो क्रीम देते हैं और दोनों एंटी फंगल क्रीम देते हैं और दोनों या तो एक एजोल ग्रुप का देंगे और एक एलाइलामीन ग्रुप का देंगे। एजोल ग्रुप में प्रेफरेबली बहुत सारे क्रीम्स हैं, क्लोट्रीमाजोल है, बरकोनाजोल है, सर्टाकोनाजोल है, ऑक्सीकोनाजोल है, बहुत सारा है, बट हम लोग luliconazole दे रहे हैं आजकल, क्योंकि luliconazole का बहुत स्पेशल प्रॉपर्टी है कि जो स्टेरॉयड करता था आपको, कि स्टेरॉयड जो है आपको रिलीफ देता था इचिंग से और इन्फ्लामेशन से, सूजन से, ये luliconazole में थोड़ी बहुत ये प्रॉपर्टी है, प्लस ये तो प्योर एक एंटी फंगल है, तो बेटर है कि luliconazole यूज करें, हालांकि थोड़ा महंगा है ये। नेक्स्ट है कि दूसरा जो क्रीम आप यूज करें, दूसरा क्रीम आप यूज करेंगे वो है एलाइलामीन ग्रुप्स का, जो कि terbinafine नाम से जो है आता है। बहुत सारे ब्रांड नेम है इसके, टर्बिसिप है या टर्बीरोल है, तो बहुत सारा है, तो आप इसमें से कोई भी जो है तो दो क्रीम आप यूज करें, एक terbinafine और दूसरा है luliconazole. एक है एलाइलामीन ग्रुप का, एक है एजोल्स ग्रुप का। कितने दिनों तक यूज करें? देखिए, अगर आपको सात दिन में ही लगता है कि पूरी तरह से जो है आपका वो जख्म ठीक हो गया है, स्किन का लीजन ठीक हो गया है, फिर भी आप याद रखेंगे, फिर भी आप दो सप्ताह एक्स्ट्रा यूज करते रहे। भले ही वो लगता है कि एकदम नॉर्मल हो गया है, एकदम सादा हो गया है, कुछ नहीं है वहां पर, एकदम क्लियर हो गया है, एकदम नॉर्मल स्किन जैसा है, बट स्टिल दो सप्ताह और एक्स्ट्रा यूज करें, कभी नहीं होगा आपको फ्यूचर में इस तरह से, और तुरंत ठीक हो जाएगा। ये चीजें आप जरूर करें, क्योंकि अगर सात दिनों में लगा कि ठीक हो गया तो बंद नहीं करेंगे। नेक्स्ट आता है कि अगर बहुत ज्यादा ये जो स्किन का लीजन्स है और साथ में अगर आप देख रहे हैं कि आपको डायबिटीज है या थायराइड्स की प्रॉब्लम है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, आपकी इम्यूनिटी कमजोर है, ये सब अगर है और लीजन्स बहुत ज़्यादा है, नेल को भी इन्फेक्टेड किए हुए है, हेयर्स भी इन्फेक्टेड है, तो हमको तो ओरल टैबलेट्स देना पड़ेगा। फिर ओरल टैबलेट्स में हम यही देते हैं, या तो एक एजोल ग्रुप्स का देंगे या तो हम एक देंगे अलाइलामीन ग्रुप्स का देंगे। अब ये दोनों में से जो है प्रेफरेबली हम लोग एजोल ग्रुप्स का देते हैं। इसमें फ्लूकोनाजोल आता है, वोरिकोनाजोल है, इट्राकोनाजोल है। सबसे अच्छा हम लोग आजकल जो देते हैं और काफ़ी इफेक्टिव पाया गया है वो है आइट्राकोनाजोल। आइट्राकोनाजोल मार्केट में जो है कैंड्रिट्रल, कैंडी फोर्स, ये सब नाम से आता है। 200 मिलीग्राम्स का ये टैबलेट है, 100 का भी आता है, 100 का दो बार ले सकते हैं, 200 का आप सिंगल लीजिए, 14 दिन के लिए दिया जाता है। अगर कैसा मतलब सीवियरिटी है आपका जो स्किन लीजन्स का, 14 दिन भी हो सकता है, 28 दिन भी हो सकता है, हो सकता है कि 6 सप्ताह भी चले, हो सकता है कि 12 सप्ताह तक भी चले, डिपेंड करता है 12 सप्ताह कब चलेगा। जब आपके नाखून में अगर जो है, खासकर पैरों के नाखून में अगर इन्फेक्शंस है तो 12 सप्ताह तक देना पड़ता है, क्योंकि इतना जल्दी नहीं जाता है नाखून, तो बहुत स्लोली ग्रो करता है। लेकिन अगर हमारा स्किन में हुआ है, थोड़ा बहुत पैचेज है चारों तरफ, तो ये जो है अप टू अगर हम देते हैं कि 4 वीक्स तक, तो ये टैबलेट्स जो है डेली एक करके दिया जाता है, साथ में वो क्रीम वही दोनों रहेगा।
एक रहेगा एलाइलामीन और एक रहेगा एजोल्स, मतलब एक रहेगा आपका luliconazole और एक रहेगा आपका terbinafine का। तो ये दो क्रीम और एक ये टैबलेट्स, ये आपको लेना है। तो टैबलेट्स आपका मान लीजिए कि अगर चार सप्ताह के बाद बंद हो जाता है, फिर भी क्रीम को आप कोशिश करें कि कम से कम और जो है दो सप्ताह एक्स्ट्रा या तीन सप्ताह एक्स्ट्रा तक लगाया जाता है, ताकि जो है पूरा वो क्लियरेंस दे दे। हेयर्स की अगर हम बात करते हैं तो हेयर्स के केस में जो है, हेयर्स के केस में जो है टैबलेट्स तो यही सेम ही रहेगा, या तो हम terbinafine का टैबलेट या तो हम एट्राकोनाजोल का टैबलेट्स, प्रेफरेबली एट्राकोनाजोल ही देते हैं, बट एट्राकोनाजोल देने से पहले हमको लीवर फंक्शन टेस्ट करा लिया जाता है, या देने के जो है पंद्रह दिन के बाद भी हम फिर से एक बार कराते हैं कि कोई उसको लीवर एंजाइम्स जो है इंक्रीज तो नहीं हो रहा है। और अगर बात करते हैं कि हेयर्स के लिए, हेयर्स में अगर बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है और हेयर्स पे जो है बना हुआ है बहुत ज़्यादा फंगस, और हर जगह फंगस का अलग अलग नाम दिया हुआ है, जैसे हेयर्स वाले को टीनिया कैपिटिस बोलते हैं, जांघों वाले को क्रूरिस बोलते हैं, पूरे बॉडी पे है तो कॉर्पोरिस बोलते हैं, तो सबका नामकरण जो है अलग अलग दिया गया। तो मान लीजिए कि हेयर में इन्फेक्शन, तो इस कंडीशन में जो है टैबलेट्स तो हम देंगे ही, अब तो मलहम तो हम लगा नहीं सकते हैं, तो मलहम की जगह लोशन आता है कीटोकोनाजोल का, बहुत फेमस है ये निजराल टू परसेंट लोशन। ये लोशन को आप लगाएंगे, सप्ताह में जो है आप स्टार्टिंग करेंगे जो है सप्ताह में तीन दिन करके लगाएंगे, फिर सप्ताह में धीरे धीरे जो है चेंज करते रहेंगे, अगला सप्ताह से जो है सप्ताह में दो दिन लगाएंगे, फिर धीरे धीरे जो है आप पहले तो पहला जो है एक महीने तक तो सप्ताह में तीन दिन करके लगाएंगे, फिर उसके बाद धीरे धीरे कम करते करते तीन महीने तक ये लगाना होगा, और लास्ट में जो है सप्ताह में एक दिन ही लगाएंगे। तो ऐसे करके ये लगाना है। लोशन को नहाने के टाइम ये लगा लीजिएगा पूरे बॉडी पे, और खासकर जो है गर्दन पे भी और सामने छाती पे भी और पीछे भी, बैक में भी लगा लेंगे और पाँच मिनट तक छोड़ देंगे। पाँच मिनट तक छोड़ने के बाद गुनगुने पानी से जो है फिर से नहा लेंगे। तो ये हमारा हेयर्स का, ये आपको सप्ताह में तीन दिन जो है करना है ये स्टार्टिंग में, और फिर उसके बाद जो है उसका फ्रीक्वेंसी धीरे धीरे कमेगा जैसे जैसे इन्फेक्शन, और साथ में टैबलेट्स भी आपको लेना है। रही बात नेल्स की, तो नेल्स के बारे में मैंने बोला कि अगर फिंगर नेल्स है तो मैक्सिमम जो है दिया जाता है फोर टू सिक्स वीक के लिए दिया जाता है टैबलेट्स। इट्राकोनाजोल दे सकते हैं या terbinafine दे सकते हैं two fifty milligram, two fifty milligram once daily करके दे सकते हैं, या इट्राकोनाजोल जो है आप दे सकते हैं two hundred milligram once daily. ये रहा नेल इन्फेक्शन चार से छह सप्ताह तक, लेकिन पैरों का नाखून के लिए जो है कम से कम बारह सप्ताह तक चलता है ट्रीटमेंट इसका। लीवर फंक्शन ये सब मॉनिटर किया जाता है और भी साइड इफेक्ट जो है आपके डॉक्टर आपको बता देंगे कि अगर ऐसा हुआ तो आपको रिपोर्ट करना है। और उसके साथ साथ जो है नाखून के लिए नेल लैकर दिया जाता है, नेल पॉलिश जैसा होता है पूरा, उसमें सब कुछ रहता है। तो उसका लगाने का तरीका कैसे है वो पूरा लीफलेट पे दिया रहता है। वो नेल पेंटिंग के जैसा जो है नेल पे आप लगाएंगे और इसको भी कम से कम छः महीने तक आपको ये नाखून में, या अगर वो पैरों का नाखून है तो और ज़्यादा नौ महीने तक भी लगाना पड़ता है। और धीरे धीरे जो है वो नेल लैकर ही डेली आप अप्लाई करेंगे तो उसके बाद जो है फंगल इन्फेक्शन कमने लगता है। और दवा जो है तीन महीने तक, खासकर जो है अगर नाखून में है पैरों के तीन महीने चलेगा, और इसमें जो है फोर टू सिक्स वीक चलेगा। और नेल लैकर दोनों में हम लोग दे देते हैं कि नेल लैकर आप लगाते रहिए। नेल लैकर जो है बहुत अलग अलग दो दो कंपनियां हैं जो अभी अवेलेबल है, एमोरोल्फिन का फाइव परसेंट का नेल लैकर आता है, साइक्लोपिरॉक्स का एट परसेंट का आता है। मैंने कुछ ब्रांड्स के नाम यहाँ दिए हैं, कुछ पिक्स दिए हैं, उसमें सब कुछ दिया हुआ है कि कैसे लगाना है नेल को, पहले फाइलिंग करना है, उसके बाद नेल को है लैकर को, फिर नेल को पोंछना है स्वैब से, फिर नेल पे वो लगाना है अच्छे से दो तीन बार करके लगाना है डेली। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। Thank you so much, thanks for watching.